तो दोस्तों फाइनली bpsc ने बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए admit card जारी कर दिया है। दोस्तों कैसे आप सभी अपना admit card download कर पाएंगे, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको bpsc के ऑफिशियली वेबसाइट पे आना है। आपको गूगल में सर्च करना है bpsc. डायरेक्ट आप bpsc लिखेंगे तो आपको इस पेज पे पहुंच जाएंगे। सीधे आपको bpsc लिख के और सर्च करना है। तो यहाँ पे आपको जो फर्स्ट पेज दिखेगा आपको इस पे जो है सिलेक्ट करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से और एक पेज ओपन हो जाएगा और यह पेज आपका इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पर आपको एक अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिखेगा। सिंपली आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे जो आप अप्लाई किए थे वहाँ ऑप्शन चला जाएगा bpsc ऑनलाइन एप्लीकेशन पे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक और पेज आपका ओपन होगा। यहाँ से ओके कर देना है और यहाँ से पेज आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आपका यूजर नेम पासवर्ड याद है तो आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको यूजर नेम पासवर्ड याद नहीं है, भूल गए हैं पासवर्ड, तो आप यहाँ से फॉरगेट पासवर्ड भी करके यहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे फॉरगेट यूजर नेम करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं, फॉरगेट पासवर्ड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए हम यूजर नेम और पासवर्ड डाल के यहाँ से लॉगिन करते हैं। तो यूजर नेम हम पासवर्ड यहाँ से डालते हैं और जैसे यहाँ पे डालने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक कैप्चा कोड फिल करना हो। जो यहाँ पे लिखा होगा उसी कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे लिखना होगा। जैसे आप इस कैप्चा कोड के लिखेंगे उसके बाद आपको क्या कर देना है, उसके बाद सिंपली आपको करना क्या है, उसके बाद आपको कर देना है लॉगिन। यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आपको दिखेगा। जैसे लॉगिन करेंगे तो यहाँ से अच्छा कैप्चा जो है इनवैलिड है, मैं फिर से ट्राई करता हूँ। तो दोस्तों कैप्चा फिल करके यहाँ पे आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का पेज आपके सामने दिखेगा। यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन दिख जाएगा, जो आपका प्रिंट एप्लीकेशन था वो आपको दिखेगा। ऊपर में आपको डाउनलोड एप्लीकेशन यहाँ पे दिखेगा, जो admit card है आपको इस सेक्शन पे जाना है। आप यहाँ पे कॉर्नर पे देख पाएंगे ये admit card का ऑप्शन आपको दिखेगा और इसके नीचे आपको अपलोड फोटो का ऑप्शन दिखेगा। देखिए तो admit card download करने से पहले आपको क्या करना है, एक फ़ोटो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। फोटो अपलोड करेंगे उसके बाद ही आपका admit card जो है डाउनलोड होगा। तो सिंपली करना क्या है, आपको यहाँ पे अपलोड फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे अपलोड फोटो पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ पे आपका फोटो जो है ब्लैंक होगा, आपको यहाँ पे फोटो जो है अपलोड करना है। जैसे यहाँ पे अपलोड, यहाँ पे पासपोर्ट फोटो पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लास्ट में जैसे फॉर्म आपका फोटो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा उसके बाद सबमिट आपको यहाँ पे कर देना है। जैसे सबमिट करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे फोटो आपका जो है फाइनली यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। और यहाँ से जैसे सबमिट करेंगे उसके बाद अगला स्टेप आपका शुरू होगा और यहाँ पे आपको क्या करना है, येस कर देना है। यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको टिक आउट करके और यहाँ पे आगे आपको बढ़ जाना है, यस पे क्लिक करना है। जैसे आप यस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका प्रिंट ऑप्शन दिखेगा और यहाँ से आपको रिटर्न admit card दिखेगा।
आपको करना क्या है, यहाँ पे रिटर्न admit card पे क्लिक करना है। जैसे फोटो अपलोड कर देंगे तो यहाँ पे आपको रिटर्न admit card का ऑप्शन दिखेगा। आपको फाइनली रिटर्न admit card पे क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपका यहाँ से रिटर्न admit card जो है डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ से ओपन हो जाएगा, कैंडिडेट नंबर भी दिखा देगा, सब कुछ आपका दिखाना यहाँ से शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा, आपको नीचे और आना है, वहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा कुछ इस तरह का। आपको करना क्या है, यहाँ पे फिर से चेकआउट करना है, यहाँ पे आपको सही का चिन्ह लगाना है और यहाँ पे आपको कैप्चा कोड फिल करना है और फिर नेक्स्ट स्टेप बढ़ना, आगे बढ़ेंगे। जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपका admit card यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पे कहेगा कि यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करके यहाँ पे डाउनलोड admit card का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। यहाँ पे इतने प्रोसेस करने के बाद आपका admit card जो है डाउनलोड हो जाएगा। तो आपका admit card जो डाउनलोड होगा वह आपका ए फोर साइज में हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके अलावा आप अगर चाहते हैं आप इसको डाउनलोड करना तो print in A four size photo आप यहाँ से कर सकते हैं, पी डी एफ में यहाँ पर क्लिक करके पी डी एफ में आप कर सकते हैं। उसके अलावा आप देखेंगे तो नीचे आपका सेंटर भी दिखा देगा कि आपका सेंटर कहाँ पर दिया हुआ है, किस दिन है, सब आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इतने प्रोसेस करना है, उसके बाद जो है आपका admit card download हो जाएगा। देखिए फोटो में आप कोई भी फोटो जो है अपलोड कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि आपने जो फॉर्म भरते समय लाइव फोटो दिया था वही फोटो देना है, वैसा कुछ नहीं है। यहाँ पे कोई भी फोटो एक आपको अपलोड करके वहाँ पे admit card को आपको डाउनलोड कर लेना है। तो जाइए आप लोग और स्टेप बाय स्टेप इसको कीजिए। और admit card का जो लिंक है लॉगिन का, डायरेक्ट हम आपको उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आपको उस पर क्लिक करते हूँ आपके सामने लॉगिन यूजर I D का पासवर्ड मिल जाएगा, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।